नमस्कार, आप देख रहे हैं SSI Tube, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। इस वक्त हम हैं पटना सिटी के गौरी शंकर मंदिर में। सबकी निगाहें जो है, पूरे देश की निगाहें अयोध्या में श्री राम मंदिर का दर्शन, श्री राम मंदिर का भव्य रूप से जो शुभारंभ होने वाला, जो दर्शन करने वाला है, वो दिन है 22 जनवरी 2024 को। यहाँ अयोध्या से चलकर कलश आया है, काफ़ी यहाँ पर स्वागत किया गया था धूमधाम से। तमाम तरह की अयोध्या से जो गीत है वो लोग भक्त लोग गा रहे हैं एक उत्साहित रूप से। यहाँ से कलश जो कह सकते हैं, जैसे 2024 जनवरी का आगाज होगा तो आपके घरों में जाएंगे, दर्शन करेंगे, आमंत्रण मिलेगा, निमंत्रण मिलेगा और साथ में जब शुभारंभ के रूप में देखिएगा तो अक्षत के साथ में आप दर्शन कीजिएगा। हम वही का स्थान पर आए हैं गौरीशंकर मंदिर में और 2024 का शुरुआत कर सकते हैं कि 1 जनवरी, इसी 1 जनवरी से आपके लिए आपके घरों में जाएंगे, विभिन्न मोहल्लों में, विभिन्न क्षेत्रों से गुजरता हुआ दर्शन करने के लिए तैयार रहिए। चलिए मैं आपको दर्शन करवा देता हूँ वो कौन सा कलश है। यहाँ के पुजारी, यहाँ के जो प्रत्यक्ष रूप से जो जानकारी देने वाले व्यवस्थापक है, अयोध्या से लेकर पटना सिटी गौरीशंकर मंदिर तक हम विस्तार से हम आपको जानकारी देंगे। चलिए मेरे साथ।
हमारे लिए बहुत सुखद अनुभूति है कि अयोध्या से जन जन तक पहुंचाने के लिए वहाँ से अक्षत कलश आया है। जो हम लोग सनातन का एक प्रण था कि सौगंध राम की खाते हैं, हम मंदिर वही बनाएंगे जो श्री राम जी के दया से आज वो बात सफल हो गया। वहाँ पे मंदिर बन रहा है, इससे सुखद अनुभूति और कुछ नहीं होगा हमारे लिए। जय श्री राम।
ये कलश, जी जी, ये कलश यहाँ आने का क्या मकसद हुआ हुआ?
यहाँ से जितना तक हो सके, अभी हमारे पास दूर दूर से आदमी आ रहे हैं, रानीपुर पैजाबा से कि यहाँ कलश आया है, दर्शन करेंगे। हम लोग को इस कलश का अक्षत मिलना चाहिए ताकि हम भी अयोध्या पहुँच सकें। बहुत उत्साह है लोगों में इस कलश को लेकर के।
क्या नाम हुआ?
अवधेश कुमार।
क्या कहेंगे अवधेश जी?
गौरव गर्व की अनुभूति होती है और बहुत ही ऐतिहासिक पल भी है। और 92 में, 91 में जब शिला पूजन हुआ था तो इसी गौरीशंकर मंदिर से यहाँ शिला पूजन रखा गया, शिला रखा गया था। इसी गौरीशंकर मंदिर से हर घर जाकर के हम लोग शिला पूजन करवाते थे। और सौभाग्य देखिए, मंदिर का निर्माण हो रहा है और राम जी के आशीर्वाद से, बाबा महादेव के आशीर्वाद से आज सेम चीज़ वही परिस्थिति है। अयोध्या से कलश आया है, प्रत्येक घर में हम लोग को अच्छा जा करके प्रत्येक घर में आमंत्रण देना है कि आप 22 तारीख के बाद अयोध्या में आए और रामलला का दर्शन करें।
पटना सिटी के प्रत्येक घरों में जाकर कलश लेकर जाना है,
प्रत्येक घरों में जाना है, कलश लेकर जाना है, अक्षत लेकर जाना है और आमंत्रण देना है कि आप लोग बाईस के बाद, जनवरी के बाद आप प्रति जब इच्छा आपकी समाप्त हो, अयोध्या दर्शन ज़रूर करें।
कि पटना साहिब वासियों के लिए हर्ष की बात है कि अयोध्या से चलता हुआ गौरी शंकर मंदिर का एकमात्र ये कह सकते हैं कि पटना सिटी का ऐसा स्थान है जो कि अयोध्या से पटना सिटी गौर गौरी शंकर मंदिर ये जुड़ा हुआ है। जब शिलापट, जब शिलान्यास किया गया तो उस वक्त भी यहाँ से तमाम तरह की जो सामग्री जो होती है, चाहे यहाँ से या फिर अयोध्या से, आज यहाँ का दर्शन साक्षात है और पटना सिटी के तमाम घरों में जाकर एक निमंत्रण देना, एक आमंत्रण देना अक्षत के साथ में कि 22 जनवरी को इतिहास लिखने के बाद, दर्शन करने के बाद 24 जनवरी से आप अयोध्या में आपका स्वागत है। रामलला और इसी कलश यहाँ पर अभी रखी हुई है और साथ में रामलला के दरबार में ये भी एक खास बात है। तो आप भी आइए और सभी लोग जुड़िए और उस 22 जनवरी को इतिहास लिखने के पहले आपके घरों में जाएंगे, दर्शन अवश्य करें। SSI Tube आप देखते रहिए। जय श्री राम।